नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हम लौटे हैं एक ऐसे सीरियल के बारे में बात करने के लिए जिसे आप शायद पहले बहुत ज़्यादा पसंद करते थे, लेकिन अब उसकी टीआरपी में गिरावट आ चुकी है और हो सकता है जल्द ही ये सीरियल ऑफ एयर हो जाए, यानी कि बंद हो जाए। और मैं बात कर रही हूँ ISHQBAAZ के बारे में। ISHQBAAZ एक ऐसा सीरियल है जो आते ही टीआरपी में छा गया था और टॉप फाइव में अपने लिए जगह बना ली थी, क्योंकि इसके जो किरदार हैं वो बिल्कुल नए थे और नए किरदारों को बहुत ज़्यादा प्यार मिला और लोगों ने इनको देखना भी बहुत ज़्यादा पसंद किया। और सबसे प्यारा किरदार था उनमें से एक जिसका नाम था KHIDKI TOD ANIKA, जिसका बोलने के अंदाज की बात करें, उनके डायलॉग्स की बात करें, उनके लुक्स की बात करें या फिर उनके रोल की बात करें, हर एक चीज़ दर्शकों को बहुत ज़्यादा लुभाती थी और बहुत ज़्यादा इस सीरियल को मतलब उनकी वजह से शायद देखा जाता था। लेकिन जैसे ही जो ANIKA है उन्होंने अपना किरदार छोड़ दिया है और नकुल मेहता यानी कि जो शिवाय हैं वो इस सीरियल को कर रहे हैं और वही इस पूरी कहानी को बांधे रखे हैं। लेकिन कहीं ना कहीं उनके ANIKA के इस शो को छोड़ने से इसकी जो टीआरपी है उसमें गिरावट आई है। हो सकता है मेकर्स की जो कोशिश है वो कामयाब नहीं हो रही है और उसी के चलते ये जो शो है जल्द से जल्द ऑफ एयर कर दिया जाएगा। हो सकता है 2019 जो कि जनवरी में ये सीरियल ऑफ एयर हो जाएगा, क्योंकि ये जो सीरियल है इसकी कहानी को दिलचस्प बनाया जाता था ANIKA और शिवाय के रोमांस से, उनकी नोकझोंक से और उनके जो बहुत ही अनोखे डायलॉग्स होते थे उनसे। अब वो चीज़ देखने को नहीं मिलेगी सीरियल में तो फैंस बहुत ज़्यादा निराश हो गए हैं। Hashtag no Surbhi no ISHQBAAZ का जो ट्रेंड चल चुका है वो थमने का नाम नहीं ले रहा है। हैशटैग शिविका फॉरएवर का भी ट्रेंड चल चुका है जो कि थमने का नाम नहीं ले रहा है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि या तो ANIKA शो में वापस आ जाएंगी, क्योंकि मेकर्स पूरी कोशिश कर रहे हैं उनको मनाने की कि वो जल्द से जल्द इस शो में अपनी वापसी करें और दोबारा से अपने अंदरूनी जो उनका जो भी अनोखा अंदाज है वो सीरियल में मसालेदार डायलॉग्स के साथ हमें देखने को मिले। लेकिन उनकी कोशिशें कामयाब नहीं हो रही हैं क्योंकि सुरभि का जो फैसला है वो अटल हो चुका है, वो दोबारा से ISHQBAAZ का हिस्सा नहीं बनना चाहती हैं। लेकिन फैंस के लिए खुशखबरी भी है क्योंकि अगर ISHQBAAZ में ANIKA नहीं दिखेंगी तो वो किसी और सीरियल में दोबारा से वापसी करने जा रही हैं और दोबारा से लोगों को एंटरटेन करने आ रही हैं। तो ISHQBAAZ की कहानी को अब मेकर्स कब तक चला पाएंगे ये चीज देखते हैं और वक्त के साथ ये चीज का खुलासा हो जाएगा कि कब तक ISHQBAAZ ऑफ एयर हो जाएगा, क्योंकि ANIKA के बिना ISHQBAAZ में शायद मजा नहीं आएगा। तो देखते हैं कि मेकर्स कब तक ये बड़ा ट्विस्ट इसमें डालते हैं और कब तक ये सीरियल ऑफ एयर हो जाता है, क्योंकि कोशिश तो मेकर्स कर रहे हैं, जब तक खींच पाएंगे इस सीरियल को तब तक वो कोशिश कर रहे हैं कि इस सीरियल को चलाए रखें, लेकिन जब टीआरपी नहीं आएगी इस सीरियल की या फिर दर्शक इसे देखना पसंद नहीं करेंगे तो अफसोस के साथ मेकर्स को भी इस सीरियल को बंद करना पड़ेगा, उनके पास भी कोई और ऑप्शन नहीं है। देखते हैं कि मेकर्स कब तक कोशिश करते हैं इस सीरियल को चलाने की और कब तक उनकी कोशिशें कामयाब नहीं होती हैं और कब वो इस सीरियल को ऑफ एयर कर देंगे। लेकिन जानकारियों के अनुसार जनवरी तक ये सीरियल ऑफ एयर हो सकता है। तो मैं जल्द ही लौटूंगी एंटरटेनमेंट से जुड़ी या फिर बॉलीवुड से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के साथ। Thank you so much, keep watching Todez for more news. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके साथ साथ Todez हमारे सारे शोज और प्रोग्राम्स यूट्यूब चैनल पर भी देख सकते हैं। धन्यवाद।